दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से Germany के कंपनी Thyssenkrupp Marine Systems और Spain के कंपनी नेवेंशिया के द्वारा भारत के सामने अपने अपने सबमरीनों का Offer रखा गया है और किस तरीके से Germany भारत के साथ इन सबमरीनों के डील को government to government deal के अंतर्गत संपूर्ण करना चाहता है। और दोस्तों, अब खबरों में दावा किया जा रहा है कि Germany के द्वारा भारत के सामने सबमरीनों को लेकर और एक बड़ा प्रस्ताव रख दिया गया है, जो कि एक तरीके से ये जो टेंडर प्रोसेस है इसके झंझट से दूर है और कम से कम समय के अंदर सबमरीनों के डील को इससे संपूर्ण किया जा सकेगा। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Germany के सबमरीन कंपनी भारत के सामने भारत के टेंडर प्रोसेस के स्लो रफ्तार को देखते हुए डायरेक्ट डील का Offer किया है। मतलब किसी भी टेंडर प्रोसेस में या किसी भी झंझट में ना जाके डायरेक्टली सबमरीनों को भारत अब Germany से खरीद सकता है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि भारत असल में प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत छह conventional diesel electric next generation के सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए खरीदना चाहता है और दोस्तों इसके लिए भारत के तरफ से काफी लंबे समय पहले ही टेंडर प्रोसेस को जारी कर तो दिया गया था, लेकिन ये जो टेंडर प्रोसेस है ये काफी स्वस्थ रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। और दोस्तों इस स्वस्थ रफ्तारी को देखते हुए Germany के कंपनी Thyssenkrupp Marine System मतलब टी के एम एस के द्वारा भारत के सामने एक साहसिक कदम आगे बढ़ाते हुए बड़े Offer कर दिया गया। रिपोर्टों के मुताबिक हाल ही में Germany के कुछ वरिष्ठ डिफेंस अधिकारियों का भारत विजिट हुआ था और विजिट के दरमियान Germany के इन अधिकारियों के द्वारा भारत के सामने type 212 और type 214 जैसे सबमरीनों के डायरेक्ट डील का Offer मतलब government to government deal का प्रस्ताव रखा गया है, जो कि ये जो टेंडर प्रोसेस है इसे बाईपास कर सकेगा और भारत को इससे जल्द से जल्द ऐसे सबमरीन मिल सकेगा ताकि भारत अपने सबमरीनों के रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अगर भारत टेंडर प्रोसेस के तहत भी आगे बढ़ता है और इसमें फिर आने वाले समय में कोई अतिरिक्त डिले नहीं होता है, तब भी कम से कम इस टेंडर प्रोसेस में तीन से पांच साल का समय लगेगा। पर अगर Germany के इस Offer के तहत भारत आगे बढ़ता है तो कम से कम समय के अंदर इसे फाइनलाइज किया जा सकेगा। अब दोस्तों प्रोजेक्ट 75 आई के लिए भारत के सामने टोटल दो ऑप्शन है, जिनमें एक तो Germany के Thyssenkrupp Marine Systems के तरफ से निर्माण किया हुआ सबमरीन है, जबकि दूसरा Spain के नेवेंशिया ग्रुप के द्वारा निर्माण किया हुआ एस एटी प्लस क्लास के सबमरीन। और इन दोनों सबमरीनों के ही Offer के अंतर्गत भारत के सामने नेक्स्ट जनरेशन के एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम और लिथियम आयन बैटरी के टेक्नोलॉजी वाले सबमरीनों का प्रस्ताव रखा गया है, जो कि पानी के नीचे और अधिक समय तक रह सकेगा और Indian नेवी के जो रिक्वायरमेंट है उसे संपूर्ण रूप से पूरा करने में समर्थ है। पर दोस्तों इन दोनों कंपनियों में बताया जा रहा है कि Spain के कंपनी नेवेंशिया भारत के साथ टेंडर प्रोसेस के अंतर्गत जहां पे आगे बढ़ना चाहता है तो वहीं पे Germany के company Thyssenkrupp Marine System Bharat के साथ direct government to government deal के अंतर्गत आगे बढ़ना चाहता है। अब दोस्तों ये जो government to government deal या फिर डायरेक्ट डील का जो जिक्र किया जा रहा है, ये एक तरफ तो बेनिफिट देगा लेकिन दूसरे तरफ इसमें कुछ मुश्किलें भी है। अगर इसके बेनिफिट को देखा जाए तो Thyssenkrupp Marine Systems के तरफ से भारत के सामने जो Offer रखा गया उसमें टेंडर प्रोसेस मतलब जो लेंदी प्रोसेस है वो जल्द से जल्द समाप्त हो जाएगा और भारत जल्द से जल्द अपने बेड़े के लिए ऐसे सबमरीनों को हासिल कर पाएगा, जिससे कि Indian नेवी के जो अंडर वाटर कैपेबिलिटी है उसे जल्द से जल्द मॉडर्नाइज किया जा सकेगा।
इवन दोस्तों, इससे दोनों गवर्नमेंट ही डायरेक्ट नेगोशिएशन कर सकेगा और बीच में किसी भी तरीके का कोई लेंदी प्रोसेस नहीं रहेगा। मतलब इससे एक तरीके से टाइम फ्रेम में काफी कमी आएगा, जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो government to government deal में ना ट्रांसपेरेंसी रहता है और ना ही प्राइस नेगोशिएशन में किसी भी तरीके का स्कोप मिलता है। हालांकि टेंडर प्रोसेस में दो या दो से अधिक कंपनियों के बीच में प्राइस नेगोशिएशन को लेकर एक तरीके से द्वंद चलता है, जिससे कि भारत को कम से कम कीमत में एक बेहतरीन सबमरीन मिल सकेगा। पर दोस्तों, इस तरीके के टेंडर जो प्रोसेस होता है उसमें उसे कई तरीके के क्रिटिकल फेज से गुजारा जाता है, जिसके वजह से ऐसे जो प्रोसेस होता है वो काफी लेंदी होता है। हालांकि दोस्तों, इस प्रोजेक्ट 75 आई को ही देख ले, ये टेंडर प्रोसेस में कई बार फंस चुका है और इवन टेंडर प्रोसेस में एक बार डेडलॉक जैसे सिचुएशन में भी ये फंस चुका था, जब टेंडर में केवल मात्र एक ही कंपनी पार्टिसिपेट कर रहा था। फिलहाल तो दोस्तों टेंडर में दो कंपनी है, लेकिन अगर Germany केवल मात्र government to government deal के अंतर्गत बढ़ना चाहता है और टेंडर प्रोसेस में आगे नहीं बढ़ना चाहता है तो इससे फिर से ये जो टेंडर है ये डेडलॉक सिचुएशन में फंस जाएगा। दूसरी तरफ दोस्तों, government to government deal में भी अगर आगे बढ़ा जाता है तो आप लोगों को पता ही होगा कि भारत के अंदर किस तरीके से ऐसे डिफेंस डीलों को कंट्रोवर्सी बनाया जाता है और पॉलिटिकल खेल खेला जाता है, और ऐसे में इस तरीके के डील को लेके ऑपोजिशन पार्टीज और कई तरीके के पॉलिटिकल पार्टीज को एक मौका मिल जाएगा और उसके बाद फिर इसे लेके खेल खेला जाएगा, जिससे कि अगर government to government deal होता है तब भी उसमें डिले होने का संभावनाएं हैं। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे भारत के द्वारा प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत सबमरीनों को खरीदने को लेकर लंबा मुशक्कत किया जा रहा है और अब तक ये डिसाइड नहीं किया जा सका कि इस प्रोजेक्ट में कौन से कंपनी के कौन से सबमरीनों को खरीदा जाएगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ फिलीपींस के द्वारा भी सबमरीनों को खरीदने को लेकर एक इरादा आगे बढ़ाया गया है और दोस्तों इस इरादे में भारत का भी संभावनाएं हैं। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस कुछ सबमरीनों को खरीदना चाहता है और इन सबमरीनों को सप्लाई करने को लेकर एक तरफ जहां पे साउथ कोरिया और जापान जैसे देश इंटरेस्टेड है, तो वहीं पे शायद इस फिलीपींस के सबमरीन के टेंडर में भारत को भी एक मौका मिले। अब दोस्तों, आप लोगों के मन में एक सवाल हो सकता है कि अगर भारत अपने खुद के सबमरीनों के जरूरतों को ही पूरा करने के लिए मुशक्कत कर रहा है तो ऐसे में फिलीपींस के सबमरीनों के जरूरतों को भारत के द्वारा किस तरीके से पूरा किया जा सकता है। और दोस्तों, इसका जवाब है कलवरी क्लास के सबमरीन या फिर कहे तो स्कॉर्पियन क्लास के सबमरीन। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस अपना पहला सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करने को लेकर एक इरादा कर चुका है और इस इरादे के अंतर्गत फिलीपींस के द्वारा एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है और ये रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन इस रीजन में सबमरीनों को निर्माण करने वाले तीन देशों को भेजा गया है, जिनमें एक तो साउथ कोरिया है, जबकि इसके अलावा जापान और तीसरा देश है भारत। रिपोर्ट के मुताबिक फिलीपींस असल में अपने बेड़े में एक डीजल इलेक्ट्रिक कन्वेंशनल सबमरीन चाहता है ताकि साउथ चाइना सी के अंदर चाइना का जो दादागिरी है उसे काउंटर कर सके और इन सबमरीनों का इस्तेमाल फिलीपींस अपने बड़े कोस्टल रीजन में प्रोटेक्शन और पेट्रोलिंग के लिए करेगा और वहीं पे इस तरीके के सबमरीनों को पहली बार की तरह फिलीपींस अपने बेड़े में शामिल करके आने वाले समय के स्कोप को भी मजबूत करेगा। अब दोस्तों, साउथ कोरिया को देखा जाए तो साउथ कोरिया के डेवू शिपयार्ड एंड मरीन इंजीनियरिंग के तरफ से कई तरीके के सबमरीनों को बनाया जाता है और जापान तो ऑलरेडी सबमरीनों के टेक्नोलॉजी में आठ दशक से काम कर रहा है और जापान के पास दुनिया के सबसे एडवांस तरीन और सबसे ताकतवर तरीन सबमरीन है। वहीं पे दोस्तों अगर भारत के मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड को देखा जाए तो हाल फ़िलहाल में मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के पास भी सबमरीनों को निर्माण करने को लेकर अच्छा खासा एक्सपीरियंस आ चुका है और मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के द्वारा इंडियन नेवी के लिए छह कलवरी क्लास के सबमरीन मतलब फ्रांस के स्कॉर्पियन सबमरीनों को निर्माण किया जा चुका है। और दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि और ऐसे तीन सबमरीनों को खरीदा जा रहा है जो कि मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के द्वारा ही निर्माण किया जाएगा। ऐसे में दोस्तों भारत को अगर इस टेंडर प्रोसेस को लेकर एक रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन मिला है तो ऑब्वियसली ये कलवरी क्लास के सबमरीन मतलब मजेगांव डॉकयार्ड के द्वारा निर्माण किए जाने वाले स्कॉर्पियन सबमरीनों को लेके ही है। और इसमें अगर भारत पार्टिसिपेट करता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इससे फ्रांस को भी फ़ायदा होगा और भारत को भी फ़ायदा होगा। अब दोस्तों ये जो कलवरी क्लास के सबमरीन है, ये असल में स्कॉर्पियन क्लास के ही सबमरीन है, जिसे कि भारत में कलवरी क्लास के नाम से बनाया गया है और इस प्रोजेक्ट में कई सारे इंडिजीनियस इक्विपमेंटों का भी इस्तेमाल किया गया है और इंडिया के मुताबिक इन सबमरीनों को एनहेंस भी किया गया है, जिससे कि जो ये सबमरीन है मतलब कलवरी सबमरीन, ये इंडियन ओशन रीजन में एक परफेक्ट सबमरीन है और इसी कारण के वजह से इन सबमरीनों के दावेदारी भी फिलीपींस के नेवी के लिए और बढ़ जाता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूँ कि फिलीपींस के द्वारा ऑलरेडी भारत के साथ कुछ डिफेंस डीलों को हाल ही में अंजाम दिया गया है, जिससे कि फिलीपींस के तरफ़ से भारत के साथ और कुछ डीलों को करने के संभावनाएँ भी बढ़ जाता है। फिलीपींस ऑलरेडी भारत से ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों को खरीद चुका है और कुछ और हथियारों को भी खरीदने को लेकर आगे बढ़ रहा है। ऊपर से दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूँ कि साउथ चाइना सी के अंदर चाइना को काउंटर करने के लिए ही फिलीपींस के द्वारा भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदा गया और फिलीपींस भारत को एक अच्छे पार्टनर के रूप में भी देखता है, जो कि चाइना के खिलाफ फिलीपींस को मदद कर सकता है। ऐसे में कलवरी क्लास के सबमरीनों से बेहतर सबमरीन फिलीपींस के लिए कोई और नहीं होगा। दूसरी तरफ़ भारत के साथ जो रिलेशनशिप है उसके कारण अगर फिलीपीन इन सबमरीनों को खरीदता है तो भारत की तरफ़ से इन सबमरीनों को लेकर फिलीपींस को मदद भी किया जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि भारत अपने कलवरी क्लास के सबमरीनों को अपग्रेड भी कर रहा है और इस अपग्रेशन के प्रोजेक्ट के अंतर्गत इन सबमरीनों में एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम मतलब भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ स्वदेशी सिस्टमों को लगाया जाएगा, जिससे कि इन सबमरीनों के ताकत को और बढ़ाया जा सके। और दोस्तों, इस तरीके के सबमरीनों को भारत के द्वारा चाइना के खिलाफ भी डिप्लॉय किया जा रहा है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इन सबमरीनों को इस तरीके से बनाया गया है कि ये चाइना को काउंटर कर सके। ऐसे में आने वाले समय में ही पता चलेगा कि फिलीपींस कौन से सबमरीन को खरीदता है। लेकिन दोस्तों, जिन तीन कंपनियों को रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन भेजा भेजा गया है, उनमें से एक कंपनी भारतीय कंपनी होने के कारण एक तरीके से ये भी भारत के लिए एक बहुत बड़ा बात है, क्योंकि इस रीजन में इससे भारत के जो डिफेंस कैपेबिलिटी है और डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है, उसका भी रुतबा बढ़ रहा है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या फिलीपींस भारत से कलवरी क्लास के सबमरीनों को खरीद सकता है या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।